दोस्तों नमस्कार। क्या KL Rahul पूरी तरह से फिट हैं? क्या Shreyas Iyer पूरी तरह से फिट हैं? ये कुछ ऐसे सवाल हैं जो इस वक्त cricket प्रेमी पूछ रहे हैं सेलेक्टर्स से, टीम मैनेजमेंट से। और KL Rahul पर संदेह इसलिए भी होता है कि उन्होंने अभी कोई किसी लेवल पर cricket खेले नहीं, जब, जब तक खेले हैं उसके बाद से वो काफ़ी लंबे समय से बाहर हैं। लेकिन उनके राइट थाई में जो इंजरी है, क्या उससे रिकवर वो हो चुके हैं? क्योंकि अब niggle injury का नाम दिया गया है कि वो फिट पूरी तरह से नहीं है और ऐसी स्थिति में उनके पाकिस्तान के खिलाफ खेलने की संभावना भी बहुत कम है। Shreyas Iyer back injury से उभर उभर चुके हैं, उभरे हैं और अगर आप देखें तो अगर प्रैक्टिस मैच देखें तो वहाँ उन्होंने एक सेंचुरी भी बनाई है। या किसी भी मैच में सेंचुरी बनाना अपने आप में आपकी फिटनेस को का एक जीता जागता दस्तावेज होता है, प्रमाण होता है। लेकिन यहाँ बात KL Rahul की हम करेंगे। अगर KL Rahul को राहुल द्रविड़ इतना ज़्यादा भरोसा करते हैं उन पर कि उनको भारतीय cricket टीम का उन्होंने Ist Choice wicket keeper बल्लेबाज अगर चुना है, अगर वो फिट नहीं है तो अब सवाल उठता है कि क्या Ishan Kishan या Sanju Samson. वैसे तो Sanju Samson की यहाँ कोई टीम में ज़रूरत ही नहीं थी जब Ishan Kishan को टीम में शामिल किया गया है। अब अगर रखा गया है तो अब सवाल ऐसे में यह भी उठता है कि पाकिस्तान के खिलाफ अगर KL Rahul नहीं खेलते तो उनकी जगह पर क्या Ishan Kishan को मौका मिलेगा या Sanju Samson को मौका मिलेगा। टीम मैनेजमेंट Sanju Samson के पक्ष में है। Sanju Samson क्योंकि नंबर चार पर बल्लेबाजी करते रहे हैं और उनका औसत भी ठीक ठाक रहा है वनडे में, वो बात अलग है कि उसमें कई बार वो not out रहे हैं, इसलिए भी उनका औसत बहुत अच्छा रहा है। लेकिन Ishan Kishan की बात करें तो Ishan Kishan का क्या कसूर है भाई? उन्होंने डबल सेंचुरी बनाई है वनडे cricket में। हाल में जो वेस्टइंडीज के खिलाफ वनडे की सीरीज हुई उसमें वो मैन ऑफ the series थे। अब उनको उन पर एक बैकअप ओपनर का ठप्पा लगा देना क्या बहुत मुनासिब होगा? मेरे ख्याल से तो मुनासिब नहीं होगा, क्योंकि नंबर तीन पर भी खेलते रहे हैं, बहुत फ्लेक्सिबल उनकी अप्रोच रही है। आईपीएल में हमने उनको नंबर चार पर, नंबर पाँच पर, नंबर तीन पर हर जगह खेलते हुए देखा है। भारतीय cricket टीम में जब वो आए थे तब भी उन्होंने नंबर तीन की कमान संभाली थी और नंबर तीन पर उन्होंने साउथ अफ्रीका के खिलाफ रांची में खेले गए मैच में, वनडे मैच में तिरानवे रन की शानदार पारी भी खेली थी। इस, इतना ही नहीं, उन्होंने कोलंबो में श्रीलंका के खिलाफ उनसठ रन बनाए थे अपने डेब्यू मैच में। तो हम उन पर एक अगर बतौर ओपनर एक ठप्पा लगा देते हैं तो एक तरह से ये उनके साथ ज्यादती होगी। आपकी क्या राय है कि क्या Sanju Samson पर नंबर चार की बात कहना और नंबर चार की वजह से उनको टीम में शामिल करना, जबकि हालिया रिकॉर्ड उनका बहुत औसत दर्जे का रहा है, तो ऐसी स्थिति में Sanju Samson या Ishan Kishan? मैं व्यक्तिगत तौर पर Ishan Kishan के लिए पक्ष में हूं, क्योंकि Ishan Kishan किसी भी नंबर पर बल्लेबाजी कर सकते हैं। और अब तो rohit sharma ने भी साफ कर दिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब टीम का ऐलान किया गया था अजीत आगरकर द्वारा, तो उन्होंने कहा था कि नंबर चार नंबर पाँच क्या होता है, हम तो यहाँ पर फ्लेक्सिबल अप्रोच रखेंगे और यहाँ खिलाड़ियों में लगातार बदलाव करते रहेंगे। अपनी राय दें इस बारे में कमेंट सेक्शन में जाकर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।